Hello students, question number 4 discuss करने वाले हैं। देखो क्या कह रहा है Exercise 6.2 के लिए क्वेश्चन नंबर 4, आपको इंटरवल फाइंड करना है, गिवन फंक्शन ये है, तो जो गिवन फंक्शन है पहले हम उसे उतार लेते हैं और फिर बताना है कि इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग का फंक्शन क्या होगा। सर गिवन है हमारे पास f x equals to two x square minus three x, ठीक है सर। अब क्या करेंगे सर, अब इसका करेंगे डिफ्रेंशिएट हम, तो डिफ्रेंशिएट आपको पता है this is four x, this is three. Now put f dash x equals to zero, इसकी तरफ जीरो पुट करूंगा थ्री वहां जाएगा और एक्स का वैल्यू थ्री अपॉन फोर आ जाएगा। फिर आपको क्या बनानी है, नंबर लाइन बनानी है। This is minus infinity, this is plus infinity, this is three by four. देखो आपके पास जो इंटरवल बने हैं क्या बने हैं, वी हैव टू इंटरवल्स। ध्यान देना कौन से इंटरवल आपके पास, एक minus infinity to three by four है और एक थ्री बाय फोर से प्लस इन्फिनिटी है, ठीक है सर ये है। अब मेरी बात समझना, आप ध्यान से समझना क्या कह रहा हूँ मैं। ये कह रहा हूँ आपके पास फर्स्ट केस के लिए ले रहा हूँ मैं, इंक्रीजिंग किस वाले केस के अंदर होगा, या मैं पहले इंटरवल निकाल लेता हूँ। इफ एक्स बिलोंग्स टू, अगर एक्स बिलोंग करता है माइनस इन्फिनिटी से थ्री बाय फोर, देखो माइनस इन्फिनिटी थ्री बाय फोर का मतलब क्या हुआ, यहाँ पे पहले जीरो भी आएगा फिर थ्री बाय फोर आएगा फिर वन आएगा, ऐसे तो हुआ होगा। हाँ सर ऐसे हुआ होगा। तो आप इसमें कोई भी वैल्यू पुट करके देखो इसके बीच की एफ डैश एक्स में, एफ डैश एक्स क्या है आपके पास फोर एक्स माइनस थ्री, इसमें कोई वैल्यू पुट करो, मान लो मैंने जीरो पुट कर लेती, मान लो मैंने जीरो पुट कर दी, जीरो पुट कर दी तो ये लेस देन जीरो हो जाएगा, यानी कि जो एफ डैश है वो क्या हो गया, लेस देन जीरो हो गया। लेस देन जीरो हो गया, इसका मतलब क्या हुआ, एफ इज, समझ रहे हो ना, इस एक्स की जगह जीरो पुट करके देखा है मैंने, आप चाहो तो कोई भी वैल्यू पुट कर सकते हो, पुट करोगे तो नेगेटिव में आंसर आएगा, यानी लेस देन जीरो। जब भी लेस देन जीरो होता है तो हम क्या कहते हैं, f is decreasing in minus infinity to three by four. समझ में आया? हाँ सर। नेक्स्ट देखो सेकंड वाला पार्ट, तो ये जो है ना बी वाले का आंसर है, ये किसका आंसर है, बी वाले का आंसर है, ये डिक्रीजिंग पूछ रहा था बी में। आगे देखो सेकंड केस के अंदर, इफ एक्स बिलोंग्स टू, मान लो एक्स किसको बिलोंग करता है आपके पास, सर एक्स बिलोंग करता है हमारे पास थ्री बाय फोर टू इन्फिनाइट के लिए, तो इसके लिए क्या हो जाएगी, एक minute, four to infinity, three by four to infinity, आपका एफ डैश एक्स कितना है आपके पास, फोर एक्स थ्री। इसमें आप कोई भी वैल्यू पुट करो इनके बीच की, तो मैं मान लो मैं टू पुट कर देता हूँ, टू फोर जेड, तो दिख रहा है मुझे पॉजिटिव आ रही है, यानी एफ डैश एक्स क्या होगा आपके पास, ग्रेटर देन जीरो होगा। अगर ये ग्रेटर देन जीरो है तो आप क्या कह सकते हो, एफ क्या होगा, इंक्रीजिंग होगा, किस केस के लिए, किस इंटरवल टाइम के लिए, थ्री बाय फोर के लिए। एफ इज इंक्रीजिंग इन, ये है आपका ए वाला। समझ में आया? ये हो गया कंप्लीट। कोई दिक्कत है नहीं, आगे बढ़ सकते हैं। ओके।